हेलो टेक डेवियंस तो आज हम बात करने वाले हैं VARIABLES के बारे में कि VARIABLES क्या होते हैं एंड VARIABLES को बनाने के लिए क्या क्या RULES AND REGULATIONS फॉलो करने पड़ते हैं हमें। सो, जो VARIABLES होते हैं ये हमारी बेसिक यूनिट होते हैं हमारे प्रोग्राम्स की तो आप इसको बहुत अच्छे तरीके से सीख लेना और अगर आपको इसे डिटेल में सीखना है तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इसमें मैंने लास्ट में रीज़न भी बताया है कि जो हमारा variable का कॉन्सेप्ट है वो क्यों आया है हमारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि VARIABLES होता क्या है। Variables are like containers which stores values. Means जो VARIABLES होते हैं वो एक तरीके के कंटेनर्स होते हैं जिसके अंदर हम वैल्यूज़ को स्टोर करते हैं और ये जो वैल्यूज़ होती हैं ये हम बाद में चेंज भी कर सकते हैं अगर प्रोग्रामर चाहता है तो। तो मैं आपको पहला variable बना के दिखाता हूँ। मैं अपने variable का नाम रखना चाहता हूँ age is equal to and मैं उसको वैल्यू देना चाहता हूँ ट्वेंटी फाइव सपोज। तो यहाँ पर जो हमारा variable का नेम है वो है हमारा एज एंड जो वैल्यू है हमारी variable की वो है ट्वेंटी फाइव। ये बिल्कुल मैथ्स की तरह है, जैसे हम मैथ्स में x is equal to two देते हैं या फिर x is equal to twenty five कुछ भी दे सकते हैं। तो वैसे ही हमारा क्या है variable है। यहाँ पे हमने क्या करा है, यहाँ पर एज को हमने क्या वैल्यू दे दी है ट्वेंटी फाइव। जो हमारा इक्वल है, ये जो इक्वल है ये हमारा असाइनमेंट ऑपरेटर होता है। ये क्या करता है, इसके जो राइट में जो वैल्यू होती है, जैसे कि यहाँ पर 25 है, वो कहाँ असाइन करेगा, जो इक्वल के लेफ्ट हैंड साइड में variable का नेम होगा उसके अंदर। तो यहाँ पर क्या है, एज की वैल्यू क्या है अब 25। तो मैं यहाँ जैसे ही एंटर करूँगा तो एज की वैल्यू क्या हो जाएगी अब 25। मैं आपको प्रिंट करके दिखा देता हूँ। और अगर हमें एज की वैल्यू प्रिंट करानी है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एज लिखेंगे। तो हम एंटर दबाएंगे तो देखें यहाँ पे क्या वैल्यू प्रिंट हो रही है अब 25। तो ये है हमारा बेसिक स्ट्रक्चर variable बनाने का कि अगर हमें कोई भी variable बनाना है तो हमें उसका नाम देना होगा एंड नाम देने के बाद उसकी कोई ना कोई जो भी हम वैल्यू देना चाहते हैं वो देंगे। तो यहाँ पे पहले मैंने आपको दिखाया कि नंबर कैसे असाइन करेंगे। नाउ अब मैं दिखाता हूँ अगर आपको कोई नेम देना है। सपोज मैंने दिया name, name is equal to, और मैंने आपको पहले बताया ही है कि अगर हमें कोई भी स्ट्रिंग या कैरेक्टर लिखना होता है तो वो हम सिंगल कोट या डबल कोट्स के अंदर लिख सकते हैं। तो मैं लिखता हूँ वारिस और मैं एंटर करता हूँ। और मैं अब आपको नेम variable को प्रिंट करा के दिखाता हूँ। तो मेरे को क्या करना होगा, प्रिंट के अंदर नेम लिखना है और मेरे को एंटर करना है। तो देखिए इसकी वैल्यू क्या है, वारिस। तो ये क्या हो रहा है कि हमारा जो नेम variable हमने बनाया ये एक तरीके का कंटेनर बन गया है जिसके अंदर क्या हो रहा है, वैल्यूज स्टोर हो रही हैं। अब वैल्यूज़ क्या क्या है हमारी, यहाँ पर हमने जो एज लिया था यहाँ पे वैल्यू दी 25। अब यहाँ पर जो नेम हमने लिया यहाँ पर वैल्यू क्या है, वारिस नाम की। अब variable को बनाने के बहुत सारे तरीके होते हैं और कुछ RULES AND REGULATIONS होते हैं जिनको ध्यान में रखते हुए ही हमें VARIABLES को बनाना होता है। अगर हमने कोई भी गलती कर दी तो हमारे प्रोग्राम में एरर आ जाएगा। तो पहला तरीका ये है कि अगर मेरे को अपने variable के नाम में एक वर्ड से ज़्यादा वर्ड देने हैं तो वो हम कैसे देंगे। जैसे सपोज मैं यहाँ पर एग्जांपल लेता हूँ age is equal to twenty five का, तो जो मैंने variable का नाम लिया था वो लिया था एज। ये हमारा पूरा एक वर्ड है। अब मैं इसमें एक वर्ड और ऐड करना चाहता हूँ। एग्जाम्पल जैसे मैं लिखना चाहता हूँ फ्रेंड एज, तो मैं लिख के दिखाता हूँ फ्रेंड एज। तो देखिए मैंने variable का नाम लिख लिया है और मैं इक्वल में देता हूँ एज दे देता हूँ सपोज सेम वही ट्वेंटी फाइव।
तो अब देखिए यहाँ पर हमारे पास एक एरर आएगा। तो मैं एंटर दबाता हूँ तो देखिए यहाँ पे एरर आ रहा है इनवैलिड सिंटैक्स। इनवैलिड सिंटैक्स इसलिए आया यहाँ पे कि जब भी हम एक वर्ड से ज़्यादा variable का नेम लेंगे उसमें हम बीच में स्पेस नहीं देंगे। यहाँ पर देखिए मैंने स्पेस दे रखा है फ्रेंड और एज के बीच में। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास दो तीन कॉन्सेप्ट हैं जो कि मैं अब आपको बताने वाला हूँ। तो पहला कॉन्सेप्ट है हमारा snake case. मीन्स अब हम जो variable बनाएंगे वो बिल्कुल स्नेक की तरह दिखेगा। तो देखिए मैं लिखता हूँ फ्रेंड, और स्नेक की तरह बनाने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर अंडरस्कोर यूज़ करना पड़ेगा। एंड फिर अब हमें क्या लिखना है, एज। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हमें एक वर्ड से ज़्यादा वर्ड लिखने हैं अपने variable के नेम में तो हमें क्या करना है, अंडरस्कोर लगाना है दो वर्ड के बीच में। नाउ मैं करता हूँ इक्वल 25 एंड एंटर करता हूँ तो देखिए मेरा प्रोग्राम रन हो गया है। नाउ मैं इसको प्रिंट करा के दिखाता हूँ आपको, प्रिंट, और यहाँ फ्रेंड अंडरस्कोर एज करता हूँ और एंटर करता हूँ तो देखिए यहाँ पर मेरे पास क्या आ गया है, 25। तो यहाँ पे एरर नहीं आया हमारा। तो ये कौन सा तरीका है हमारा, snake case. Snake case इसलिए कहा गया है क्योंकि देखिए हमारा जो वर्ड है वो बिल्कुल स्ट्रेट आ रहा है, देन नीचे हमारा बेंट हो रहा है एंड देन हमारा अगेन फिर से ऊपर जा रहा है ये। तो हमारा ये किसकी तरह है, स्नेक की तरह चल रहा है, मीन्स जिगजैग चल रहा है। पहले ऊपर गया, देन नीचे आया, देन फिर हमारा ऊपर चला गया। इसको हम पूरे कैपिटल लेटर में लिख सकते हैं, मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ। Friend underscore age is equal to thirty दे देता हूँ सपोज मैं अब, और एंटर करता हूँ और आपको प्रिंट करके दिखाता हूँ फ्रेंड अंडरस्कोर एज, और एंटर करता हूँ तो देखिए यहाँ पर अब क्या आ गया हमारा 30। सो जो snake case हमारा लिखने का तरीका है variable को, उसके अंदर मेन जो चीज़ है वो है हमारा अंडरस्कोर। तो हम इसको कैपिटल लेटर में लिख सकते हैं और हम इसको स्मॉल लेटर में भी लिख सकते हैं। तो ये तो था हमारा पहला तरीका variable बनाने का या variable के नेम देने का। नाउ मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ, वो है हमारा CAMEL CASE. ये जो CAMEL CASE है ये भी इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आया है। मीन्स अगर हमें एक वर्ड से ज़्यादा वर्ड लिखना है variable नेम में तो हम कैसे लिखेंगे। तो पहला तरीका क्या था, snake case, एंड दूसरा तरीका है हमारा CAMEL CASE. अब CAMEL CASE को हम कैसे लिखेंगे, मैं आपको सेम variable का एग्जाम्पल देता हूँ। मैं लिखता हूँ फ्रेंड। अब यहाँ पे जो ध्यान रखने वाली चीज़ है वो है ये कि जो हम नेक्स्ट वर्ड स्टार्ट करेंगे उसमें हमें क्या करना है, उसका पहला कैरेक्टर कैपिटल रखना है। तो हमारा यहाँ सेकंड वर्ड का पहला कैरेक्टर क्या है, ए। तो मैं यहाँ पे ए कैपिटल रखूँगा और जी ई को स्मॉल रखूँगा एंड इक्वल मैं सपोज कोई भी एज दे देता हूँ, 20 दे दी, और मैं एंटर करूँगा तो देखिए यहाँ पे कोई भी एरर नहीं आया। अब मैं इसको प्रिंट करा के दिखा देता हूँ आपको, और मैं जैसे एंटर करूँगा तो देखिए एरर आ जाएगा। यहाँ पे जो एरर आया वो मेरी स्पेलिंग मिस्टेक का है, तो मैं इसको दोबारा रन करा देता हूँ। शॉर्टकट की है ऑल्ट प्लस पी, और मैं इसमें अपनी स्पेलिंग को सही कर लेता हूँ।
Now enter करते हैं तो देखिए यहाँ पर हमारा क्या आ गया है, अब एज आ गई है ट्वेंटी एट जो कि मैंने यहाँ पर दी थी। सो CAMEL CASE में क्या करते हैं हम, CAMEL CASE में हमारा फर्स्ट वर्ड जो होता है वो स्मॉल होता है, देन सेकंड वर्ड का फर्स्ट कैरेक्टर जो होता है वो कैपिटल होगा, एंड उसके बाद जितने भी कैरेक्टर्स होंगे वो सब स्मॉल में होंगे। यहाँ पर कोई भी बाउंडेशन नहीं है कि हमारे पास दो ही वर्ड होने चाहिए, हमारे पास कितने भी वर्ड का variable हो सकता है। मीन्स मैंने कहा माई फ्रेंड एज, तो मैं इसको कैसे लिखूंगा, अगर मेरे को इसको snake case में लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा, माई अंडरस्कोर फ्रेंड एज, तो मैं इसको ऐसे करके लिखूंगा। नाउ अगर मेरे को इसी को CAMEL CASE में लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा, तो मैं लिखता हूँ माई, अब यहाँ पे फ्रेंड का जो एफ है वो कैपिटल रखेंगे, F R I N D friend, and age का जो ए है वो कैपिटल रखेंगे, और हमारा अब ये किस में बन गया है, CAMEL CASE के अंदर। तो ये जो दो तरीके हैं ये हमारे variable नेम बनाने के हैं, अगर हमें एक वर्ड से ज़्यादा वर्ड रखने हैं अपने variable नेम के अंदर। नाउ अब मैं आपको कुछ रूल और बताता हूँ कि हम variable नेम और किस किस तरीके से बना सकते हैं। हम variable नेम के अंदर NUMBERS भी दे सकते हैं। अभी तक तो हम क्या दे रहे थे, सिर्फ खाली कैरेक्टर्स या वर्ड दे रहे थे, हम इसके अंदर NUMBERS भी दे सकते हैं, लेकिन उसमें कुछ कंडीशंस हैं। तो सपोज मैं दे रहा हूँ age underscore one is equal to twenty one और मैं एंटर दूंगा तो देखिए यहाँ पे मेरा ये रन हो गया है, और मैं इसको प्रिंट कराऊंगा तो देखिए इसकी वैल्यू भी प्रिंट हो जाएगी, एज अंडरस्कोर वन एंटर, तो देखिए यहाँ पे ट्वेंटी वन प्रिंट हो गया है। तो NUMBERS के साथ कंडीशन ये है कि हम NUMBERS को हम अपने वर्ड के आगे तो ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम नंबर को स्टार्टिंग में ऐड नहीं कर सकते। मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं अगर यहाँ पे लिखता हूँ one underscore age is equal to, मैं एटीन दे देता हूँ और एंटर करता हूँ तो देखिए यहाँ पे एरर क्या है, इनवैलिड टोकन। तो हम NUMBERS को variable के शुरुआत में नहीं दे सकते, हमें अगर उनको देना है तो हम क्या करेंगे, variable के लास्ट में ही देंगे। अब आती है स्पेशल सिंबल्स की बारी। यहाँ पर हम जो VARIABLES हैं उसके अंदर स्पेशल सिंबल हम कोई भी नहीं दे सकते, means at the rate, hash, underscore, dash, ये जितने भी स्पेशल सिंबल्स हैं ये हम कोई भी ऐड नहीं कर सकते variable के अंदर। मैं आपको इसका भी एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। सपोज मैं टाइप करता हूँ age dash is equal to forty five और एंटर करूँगा तो देखिए यहाँ पे क्या आ रहा है, इनवैलिड सिंटैक्स। तो यहाँ पर एक चीज़ और समझने वाली है, वो है सिंटैक्स। सिंटैक्स का मतलब होता है कि जो भी चीज़ें PYTHON लाइब्रेरी के अंदर लिखी हुई हैं पहले से ही, या फिर जो तरीके PYTHON लाइब्रेरी के अंदर लिखे हुए हैं, हमें उनको उसी तरीके से लिखना है। अगर हम उनको वैसे नहीं लिखेंगे तो वो एरर आना शुरू हो जाएगा, मीन्स इनवैलिड सिंटैक्स या फिर सिंटैक्स एरर आना शुरू हो जाएंगे। जैसे कि एग्जांपल, हम इंग्लिश सीखते हैं और अगर इंग्लिश में हम ग्रामर सीखते हैं, अगर हम सेंटेंस गलत बनाएंगे, मैंने कहा I am Waris Jamal, तो अगर मैं लिख दूँ वारिस जमाल I am, तो ये गलत है, ये इनवैलिड है, ये इनवैलिड सिंटैक्स है ग्रामर का। तो सेम ऐसे ही क्या है हमारा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में भी है, हमारे कुछ ग्रामर ऑलरेडी लिखी हुई है प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के अंदर, कुछ सिंटैक्स लिखे हुए हैं, अगर हम उनको फॉलो नहीं करेंगे तो वो एरर आना शुरू हो जाएंगे। नाउ अब आता है हमारा, अगर हमें कोई स्पेशल variable बनाना है तो वो हम कैसे बनाएंगे। स्पेशल variable का मतलब है यहाँ पे कि सपोज जैसे मैथ्स के हम ऑपरेशन करते हैं तो उसके अंदर पाई होता है, तो पाई की एक फिक्स्ड वैल्यू होती है, कांस्टेंट वैल्यू होती है, जो पूरे प्रोग्राम में कहीं पर भी चेंज नहीं होती।
तो अगर हमें ऐसा कोई variable बनाना है जो अलग से हाईलाइट हो तो वो हम कैसे बनाएंगे? हमें सिर्फ खाली क्या करना है, उसको पूरा कैपिटल कर देंगे, कैपिटल पाई लिखेंगे एंड इक्वल जो भी वैल्यू है हमारी पाई की वो हम लिख देंगे। तो वो है हमारी three point one four one five nine. And जैसे मैं इसको एंटर करूंगा तो देखिए यहाँ पर मेरा जो पाई variable है वो क्रिएट हो गया। मैं इसको प्रिंट करके दिखाता हूँ आपको, प्रिंट पाई, और मैं एंटर करूँगा तो देखिए इसकी वैल्यू प्रिंट हो गई है। मैं आपको एक मैथमेटिकल कैलकुलेशन भी दिखा देता हूँ इसकी। सपोज मैं यहाँ पर नाइन को डिवाइड करता हूँ पाई से और मैं एंटर करता हूँ तो देखते हैं क्या होता है। तो देखिए रिजल्ट क्या आया, two point eight six four seven and many more numbers. ये जो है इसका रिजल्ट आया। तो पाई क्या वैल्यू ले रहा है यहाँ पर, वो ले रहा है three point one four one five nine. ये जो ऑपरेटर्स हैं प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, ये मैं आपको डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि इनको हम कैसे यूज़ करते हैं और मैथमेटिकल तरीके से इनको कैसे यूज़ करना होता है। तो ये थे कुछ एग्जाम्पल variable बनाने के। आप इसके लिए प्रैक्टिस करिए, आपको जो भी डाउट हो आप मेरे को कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। नाउ अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके पीछे का कॉन्सेप्ट कि VARIABLES हमारे क्यों आए। नाउ मैं आपको पूरा मेमोरी मैप बता रहा हूँ कि VARIABLES मेमोरी में मीन्स कंप्यूटर के अंदर कैसे स्टोर होते हैं या फिर उनका क्या काम होता है, कैसे कैसे करके वो स्टोर होते हैं। तो सपोज मैं यहाँ पे एग्जांपल ले रहा हूँ अपना x is equal to thirty का। तो जैसे कि मैंने आपको सबसे पहले बताया जो x is equal to thirty है, यहाँ पर जो थर्टी है वो हमारी वैल्यू है और ये जो वैल्यू है वो कहाँ जाएगी हमारी किसी एक कंटेनर के अंदर। तो यहाँ पर जो ऑरेंज बॉक्स बनाया है वो मैंने एक तरीके का कंटेनर है, उसके अंदर क्या जा रही है थर्टी वैल्यू। देन हमारा जो x है वो क्या है हमारा variable का नेम। बट अब जो मेन चीज़ है ध्यान रखने वाली या जो मेमोरी में यूज़ होती है वो है इसका एड्रेस। कंप्यूटर के अंदर आप कोई भी चीज़ स्टोर करते हैं, चाहे वो इमेज हो, वीडियो हो, टेक्स्ट हो, कुछ भी, वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी एड्रेस पे स्टोर होता है मेमोरी के अंदर। तो यहाँ पर जैसे हमने x is equal to thirty लिया है तो यहाँ पर एक टेक्स्ट है और ये एक variable है जो कि हमारे मेमोरी में स्टोर होगा। तो इसका कोई ना कोई एड्रेस होगा जहाँ पर ये जाके स्टोर होगा। तो सपोज मैं यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेता हूँ एड्रेस का, वो है वन ज़ीरो वन ले लिया। मोस्टली सारे टीचर्स वन ज़ीरो वन ही लेते हैं, बट इसका जो एक्चुअल एड्रेस होगा, आप जब इंटरप्रेटर में इसको रन कराएंगे तो इसका एक्चुअल जो एड्रेस होगा वो होगा ये। इतना लेंदी एड्रेस होता है हमारे एक इतने से variable का। तो कॉन्सेप्ट जो है variable लाने का, मीन्स यहाँ पर जो एक्स लिखा हुआ है इसको लाने का कॉन्सेप्ट ये है कि कोई भी पर्सन, कोई भी ह्यूमन बीइंग इतना लंबा नंबर याद नहीं रख सकता, वो भी सिर्फ एक variable के लिए। अगर यहाँ पे मैंने लिखा होता फ्रेंड्स एज तो इसका कुछ और एड्रेस होता और वो इससे भी लंबा हो सकता था शायद। तो हमें नंबर याद रखना बहुत डिफिकल्ट होगा इन कंपैरिजन टू कि हम उसका डायरेक्टली नाम याद रखें। तो हम एक्स इजीली याद कर सकते हैं, फ्रेंड्स एज इजीली याद कर सकते हैं, हम किसी का नाम याद रख सकते हैं इजीली। बट अगर कोई मुझसे कहे कि भाई one nine one three six seven seven three six zero याद रख लो, वो भी सिर्फ x is equal to thirty के लिए, so it is very difficult to learn. So that is why जो हमारा एड्रेस है इसको ओवरकम करने के लिए ताकि ह्यूमन बीइंग याद रख सके, उसके लिए क्या कॉन्सेप्ट आया हमारा variable नेम का। ये हम अपने अकॉर्डिंग या फिर यूज़र अपने अकॉर्डिंग दे सकता है। ये जो एड्रेस है ये हमारा मशीन मीन्स हमारा कंप्यूटर खुद देता है, ये हम नहीं दे सकते। इसके बारे में हम डिटेल में देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर किसी variable का हमें एड्रेस देखना है तो वो हम कैसे देखेंगे।
सो I hope अब आपको इजीली समझ में आ गया होगा कि variable क्या होता है and rules of variables and variable concept हमारा क्यों आया है। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो या कोई डाउट हो अभी तक की वीडियोस में या कोई कॉन्सेप्ट में, तो आप कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। आप मेरे को इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं, मेरी इंस्टाग्राम आईडी है teched अंडरस्कोर। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो please subscribe teched classes and don't forget to hit the bell icon. So bye bye tech dev, see you in the next video, thanks for watching.